हेगाईज वेल्कम बैक टू पब्लिक पी एक्सिन राम चौधरी चैनल में आप सब का बहुत बहुत स्वागत है और यार आज के सब वीडियो के अंदर जैसा के आपने मुझे पूछा था कि सर मर्चन डीवी की जब हम नौकरी करते हैं तो उस दर्मियान हमको खाना पीना कैसा मिलता है यानि कि खाने पीने की विवस्ता जहाज पर कैसी होती है देखेगा मैं पूरा डिस्क्राइफ करूँगा हर एक शिप की कंडिसन कैसी होती है और ऐसा भी होता है कि कभी कभी हम को जो हम चाते हैं वो खाना भी नहीं मिल पाता है यानि कि हमें बिस्क्ट से या फिर हमें मैगी से पूरे 6-6 महीने 9 महीने गुजारने पड़ते हैं ऐसा जरूरी नहीं है कि हर शिप पर आपको खाने पीरी की शुब्दा बड़ी बैस्ट मिलती हो। ऐसा नहीं होता है। तो वो मैं बता हूँ है वो एक्ट्रों में कंडीसन कौन कौन सी होती हैं जिनके बारे में मैं इस टॉपिक पर यह डिसकस करने वाला हूँ। पूरा डिसकस करूँगा हर एक जहाज के बारे में ताकि आपको यह समझ में आएगा कि जो आपके एजन्ट आपको बोलते हैं आपके दोस्त बोलते हैं वो कितना सच्छा और कितना गलत है। होता है कितना काम उनको करना पड़ता है या फिर नहीं पड़ता है। हो क्रिउज हो या फिर ओल टेंकर हो इनो तो किसी भी तरह का CNG केरियर हो किसी भी तरह का जहाज हो खाना पीना बनता है। लेकिन जैसे कि सपोस्त करो हम जो है नौर्थ इंडियन है राइट हम यूपी से इधर से ब्लॉंग करते हैं। उस शिप पर वो ये देखा जाता है कि अगर उस जहाज पर जिस पर आपकी जोइनिंग होने वाली है उस जहाज पर यदि इंडियन कुक हुआ तो इंडियन खाना बनाएगा। नौर्थ साइड का जो खाना है वो उस जहाज पर नहीं मिलेगा जैसे चपाती जैसे कि रोटी हैं रोटी आपको देखने को नहीं मिलेंगी तो वो डिपेंड करता है मैजरोटी के उपर एक और चीज में बता देता हूँ कि घर पर आपने साइधी ऐसा खाना खाया होगा जो आपको जहाज पर देखने को मिलता है यानि कि मैं बोल रहा हूँ बेस्ट क्वालिटी का एक दम फाइब स्टार खाना मिलता है जो आपने घर पर नहीं खाया देखिए का खाने पीने की मैं तीन सिफ्ट होती है बैसे नाइट में ड्यूटी लगी हो तो उनका भी मैं ब बता रहा हूँ यानि मैंने अपने जहाजों पर देखा इसी लिए मैं बता रहूँ बागी अधर जहास में कुछ इससे हट करके कुछ नहीं होता है तो इसमें क्या होता है देखो चालडी 3 से लिए खाने की दिन में एक सुबई दुपेर और सám सुबई क्या होता है कि जब पढ़ सकता है लेकिन emergency circumstances बहुत कम आती है अब क्या हो मुझे सुबह का मेरे खाना का लिया देखो सुबह के नास्ते में क्या है ऐसा कोई fix नहीं होता है कि प्रती दिन एक ही तरह का खाना बनता हो एक ही तरह का जो है break fast बनता हो ऐसा बिलकुल नहीं होता है किसी दिन breakfast में जो भी cook चाहे जो उसे अच्छा लग रहा है वो बना सकता है और जादातर जो majority होती है अगर इंडियन है तो जाइज है इंडियन के लिए चपाती मिलना ही मिलना है चपाती आपको मिल जाएगा दाल मिल जाएगा दूसरी बात आपको non-ways दबा के मिलेगा यानि कि मचलिया हो गया या फिर मुर्गे हो गया इस तरह से जो भी non-ways होता है वो सब आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएगा और non-ways उससे भी better quality का आपको भाँ पर देखने को मिलेगा क्योंकि होता क्या है देखो जाएअपर जो खाने पीने के वैज लोते लो उनकी होता है कमी भी होती है तो कौन सी चन्डीशन में होती है वो भी मैं आपको बता हुँआ जब आपको बिस्कe癡 सिर्फ बिस्किट्स खाने से आपको 2-3 मेने गुजारने पड़ सकते हैं वो कौन सी कंडेशन होती है यानि कि शुरुवाती दौर में मैं आपको इसके बड़े अच्छे एडवांटेज बता रहूं यानि कि खाना पीना एक दम अच्छे लेवल का होता है खूब दबा के खाओ कोई कमी नहीं होत है और वो भी लाखों रुपेयों में आता है यानि कि अगर 20 लोग सपोस करो 20 आदमी अगर एक जहाज पर नोकरी करते हैं कुछ टेक्निकल वर्ड में इस्तमाल नहीं करूँगा बरना समझ मीं नहीं आएगा 20 लोग ये एक जहाज पर नोकरी करते हैं तो एक महीनी में बता क्या वो तीन लाख का चाल लाख का खाना खा सकते हैं क्या नहीं खा सकते हैं तो उसके इतना मतलब काफी अच्छा खाना मिलता है आपको काफी जो चीज़ें होती है और ये हर जाज पर वेरी करता है अगर कोई जहाज अच्छा कंपनी का है तो जाइज है वो अपने members है या फर officers है जो officer खाएगा वो ही crew member के लिए होता है कोई भी अलग नहीं होता है दुपेर में चाबल दाल चाबल और कुछ ठीक है और सुबह के टाइम पर breakfast होता है जातर हर दिन अलग बटा रहता है आज क्या बनाएगा क्या नहीं बनाएगा वो सब chief cook के उपर depend रहता है चीफ cook होता है वो ही सब कुछ fix कर देता है कि इस दिन ये बनेगा बाकी यदि आपका suppose करो किसी का birthday है किसी का जन्ब दिन है तो उस दोरान भी वो cake बना सकता है बड़े बड़े अच्छे recipes कुछ items बना सकता है तो कोई लोक टोक नहीं होती है आपका सलाद पूरा full जो है सलाद मिलेगा आपको इधर आपका हलबा भी कभी बनता है कभी खीर बन जाएगी बहुत सारी items है नाम भी याद नहीं क्या क्या मि अपने पांच वेज खतम हो जाएगी तो उसके दर्मियान जब अपने किचिन में आता तो जाइज है वहां पर कुछ अंडे वगरा यह सब मिल जाता है तो अंडे वगरा दवा की मिलता है नौन वेस दवा की मिलता खूब खाओ एक दम जितना खाया जैसा कि उतना खाओ औ मेरा तो यह श्यडियूल था कि जब मैं साम को सोने जाता था नो दौस बजे तो ऐसे में साम को अंडे वंडे काट करके और सलाद वलाद और और भी बहुत सारी आइटम्स थे वो सब मिक्स करके क्योंकि हमारे जो चीफ कुक थे वो मत्रा के रहने वाले थे तो ऐसे में हमा होता था कि आज यह बना दो तो वह इमेडिटली बना करके तयार हो जाता है तो यह थोड़ा सा अगर आपका नेचर अच्छा है और आप थोड़ा गुल्मिल बहुत जल्दी जाते हैं एक दूसरे के साथ में तो यह बड़ा बैनिफिट होता है शिप्त के उपर आप अगर अगर अपने घमंड में रहेंगे तो वहाँ पर जाइज है सब लोग आपका शोषन कर लेंगे मतलब आपको पेल पेल के काम में देंगे बहुत सारा काम होता है जाज के उपर अगर आप OS से या OS डिपार्टमेंट से और डिनरी सीमन से सम्मद रखते हैं तो जाज की साफ स काम आपका ही होता है जाज अगर कहीं रुकेगा तो भी या फिर एंकरेज एरिया में एंकर डालेगा तो भी मतलब वह सब काम OS का होता है तो खेर पोस्ट कोई भी बेकार नहीं होती सबीकी अच्छी सेलरी होती है तो ऐसे में अच्छे देखो खाना पीना अब मैं आपको तोड़ी सी और बता देता हूं उसके बाद आपके डाउट में बताते रहूंगा क्या होता है कि सपोस्ट करो आपकी से टगबोट पर आपके एजन्ट है आपको नोकरी लगवा दिया या फिर आप अपने कॉलेज केंपस से आपका जो एंटर्व्यू बेस्ट पर हो कुछ कमपनियां आपको ले गई हैं स्पोसर्शिप किया हुआ है तो ऐसे में क्या होता है कि सपोस्ट करो किसी भी कारण वस आपका शिप नहीं मिला अच्छा आपको कोई बेकार शिप मिलगा एकदम खटारा और इसके साथ कोई टगबोट मिल गई बहुत बेकार सी टगबोट म सब्सक्राइब करने के लिए आपको सामान मिल जाएगा स्मोकिंग ले आतर तो सिग्रेट मिला देखा हुआ है बाकी गटगा गटगा तो यह सब बहुत कम देखने को मिलता है तो सिग्रेट एक अच्छी क्वालिटी का आपको मिल जाता है और इसके साथ ही साथ क्या होता है कि अगर आप सपोस्ट करो आप नौन वेज है या फिर आप जो है बियर नहीं पीते से ऐसे में क्या होता है कि जैसे evolve करो आपके पास आपको 10 कैन आपको बियर की मिली और उसमें 10 juice का मिला तो अगर आप बियर नहीं पीते हो तो 10 कैन हर कोई ले लेगा 2, 2, 3, 3 या फ़र किसी एक को दे दो यह 10 केन आप मेरी ले लो और मुझे आप फल फ्यूट वाला ज़र जूस है उसे दे दो या फिर आप दूद मिल्क वाली केन मुझे दे दो तो वो सब चेंज होता रहता है ऐसी कोई जरूरी नहीं है कि नहीं आप पी नहीं पड़ेगा खाने ही पड़ेगा ऐसा कुछ भी नहीं है जैसे मैंने आपको एक गया जो है यह फोटो चल रहा है कि और इसे खाय जाता है तो बड़ाई अच्छा होता है कि जहाज जो है स्टील हो गया है पकड़ा गया है किसी भी गलत कर्म में यानि कि कुछ लेज आ रहा है किसी दो नम्मर का माल बेच नहीं है किसी भी कारण बस हो सकता है तो अगर वो जहाज पकड़ा गया तो जाइस है बहार से जो आपको खाने पीने का सामान आता है वो रुक जाएगा ऐसा नहीं है कि तुरणत आता रहेगा, ऐसा नहीं है बाई, अगर किसी कंडिशन में जहाज फ़स गया है, तो वो बस तभी होता है, जब किसी गलत काम में आपका जहाज चल रहा है और वो पकड़ा गया, तो ऐसे में बाहर से लेन देन जो होता है खान पिन वो बंद कर दिय जाता है तो ऐसे में जो भी जहाज पर सामान होता है वो ही आपको खाना पीना पड़ेगा वो ही कुछ टाइम के लिए रखना पड़ेगा कोई कोई टाइम ऐसा भी आ जाता है कि सपोस्ट को आप नौर्थ इंडियन है और साउथ इंडियन का आप खाना नहीं खा सकते या पर सभी लोग फिलिपीन्स के लोगों के साथ तो मैं खूब रहा हूं वो क्या करते हैं जादतर जो मास होता है वो से वोईल कर देते हैं नमक मिर्स डालके और खा जाते हैं उन्हें पकाते भी नहीं है तो बड़ा ही अलग सा मतलब आपको चपाती देखने को नहीं मिलेग फल फ्रूट मिलेगा लेकर ज्यादा मात्रा में नहीं मिलेगा तो क्योंकि वो मैजर्टी जो है बेस्ड खाना वहां पर बनता है खाना मिलता है आपको तो जरूरी नहीं है आपकी जोइनिंग डिपेंड करती है कैसे जाज पर जोइनिंग होई है अगर कोई में फ्लीट मे अगर आपकी joining लगी है तो वो एक अच्छा जहाज होता है ऐसे में खाने पीने की विवस्ता का ध्यान रखा जाता है तो जब भी कभी आप joining रखें तो सबसे पहले आप अपने agent से जानकारी जरूर करें कि उस जहाज पर ये कोक है और कहा का कोक है ये सब आपको बता देगा तो बहुत सारी चीज़ें जो कि में वो matter करती है तो खाने पीने के को लेकर के आप कभी भी tension मत लिया करो अगर आपका कोई भी सबाल है सुझा वो तो आप मुझे दे सकते हैं बाकी पड़ाई लिखाई क्या कुछ होती है merchant navy की पड़ाई कैसी होती है वो सब ही में बता दूँगा और कुछ मुझे comment आ रही थी कि IMU के बारे में आप बताईए तो मेरा खुद अपना एक मेत्र है वो IMU में जो IMU से sponsorship लेकर के और अंगलो में गया हुआ है तो मैं उसके बारे में आपको बताऊँ हुआ मैं दाऊं मैं आपको next वीडियो के साथ ये दिया आपका कोई doubt ने भी से रिट तो आप मुझे पोस सकते हैं धन्यवाद